बहुत बहुत धनिवाद राजपाल महुद्यार आपके शुपकामनाओं के लिए और आपके संदेश के लिए तो देवी सजनो जैसे कि आपने सुना उतरपदेश की विकास गाथा विकास का जो जुनून शुरू हुआ है अब वो थमेगा नहीं, रुकेगा नहीं अभी तो आगाज है, मन्जिले अभी और भी है तो इस अफसर पर जब हमारा उतरपदेश की विकास का नया दिहाई शुरू होने जा रहा है हम हमारी माननी मुक्यतिती, हमारी माननी राश्पती जी, शिर्मती दौपती, मुन्नू जी के आशीर वचन और उनके संदेश मार्ग दर्शन को आमंत्रित कते हैं कर्वत होकर सभी की तरव से मैं उन्हेंने वेदन करती हूँ हम सभी के मार्ग दर्शन है तू, अपने विचारों से हमें लभान वित करिए उत्तर प्रदेश ग्लोबक ग्लोबल इन्भसपेर्मी समीत दो हाजार देश में उपस्तित उत्तर प्रदेश की राज्यपाल स्रीमती आनंदबेन पटेल जी, आदर्णे मुख्य मंत्री जोगी आधित्यनाद जी उपमुख्य मंत्री स्री केसव प्रसान मोर्य जी उपमुख्य मंध्री जी प्रजश पाठग जी उत्र पदेशतर करमे अङ्टक केस मंध्री स्री नंदगपाल गुपता Nandiji जी ने शचकेक बिकास और सवड़िया कारयो राज्य मंध्री स्री यष्पंचिन जी जी इन्वेस्टर फ्रम इंडिया एंड एबरड गुरमन्य अतितियों देवियों और सोजन इस अतंत महत पुर्ण आयलन के लिए मैं मुख्यमंत्री आद्यन जगी आदितिनाथ जी और उनकी पुरिट टीम की सरहना काती इस आयलन की सफलता के लिए मैं मुख्यमंत्री जी उनकी टीम के सोभी सद्दस तथा उत्तर परदेश के सोभी दिवासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देती मुझे बताये ग्या है कि बस 2018 में आयोजी उत्तर परदेश इंवेस्टर समित के पुरिणाम सरूप राज्यों में भारी मात्रा में निवेश बढ़ा इस सफलता के लिए मैं राज्य सरकार को बढ़ाई देती हूँ राज्यों की मौताथन की सोच के उनुरूप पिछले इंवेस्टर समित की सफलता के आधार पर एक लवाल इंवेस्टर समित और अधिक बड़े पेमाने पर आयोजीत किया जा रहा है मुझे बताया गया है कि इस समित का आयाजन करने के लिए लोगभक सभी महादसों के सोलो देशों से संपर्थ किया गिला तथा विश्टर भर में फेले 21 महानोगर में निवेसकों के साथ बिजार भी मुश्ट किया गया इस प्रकार ये समित सही अर्थ में निवेसकों का एक महाद कुम्भ है प्रियागराज में बस 2019 के कुम्भ के सांदार आयोजन के लिए मुख्यो मंत्रे जी की और उनकी टीम की पूरी विश्टों में प्रसंग सा होती है इसी प्रकार निवेसकों के इस कुम्भ को भी उसातन सपलता के साथ साथ विश्ट व्यापी ख्याती मिले ये मेरी मौंगल का मना है मुझे बहुत प्रसंथा का और हुआ भरा ही है कि उतर प्रदेश की मेरी ये जात्रा राज्यो की विकास के इस मापर्व की आउसर पर खोरे ही है लड़ी ये जटलमें, I am very happy to know that investors from other countries have demonstrated keen interest in the sound investment opportunities available in Uttar Pradesh on behalf of 1.4 billion people of India and 250 million residents of Uttar Pradesh I convey a very warm appreciation to all the participants who have came here from the partner countries I am glad to note that so many countries are coming forward to contribute to the growth and development of Uttar Pradesh देबियों और सो जनों जनों संख्या की दृष्टी से देश का सब से बड़ा प्रदेश होने के साथ सा देश की अर्थ वेवस्ता में योगदान देने के दृष्टी से भी उत्तर प्रदेश ओनेट चेत्र में भारत में प्रथमस्तान पर है इस महत्तपुण राष्टे जगदान के लिए उत्तर प्रदेश के सभी किसान भाई वेहनों और पुज्जमी बंधों की में बहुत बहुत साराना कात्ती हूं उत्तर प्रदेश सरकान ने दूर्द शितापुन नितियां लागू की और उन नितियों के कार्यों रूप दिया है ठोस परिणाम के बलूपर उत्तर प्रदेश नहीं भारत के ग्रोथ इंजिन की भूमी का निभाने के लिए सक्षम भी है और तेयार भी है देबियों और सोजन विगर्थ एक प्रदेश को केंद्र सरकान ने जो बज़र प्रस्तूत किया उसमें अमरुद काल के लिए कुछ महत्तों पुनालग्यों तोई किये गिये है इन्वेस्टर्स, Infrastructure and Investment, Inclusive Development, Green Growth तोथा चार अन्यचेत्रों का प्राथमिक्ता दी गई है इन प्राथमिक्ता को सब्तर उसी नाम दिया गया है मुझे ये देकर प्रसंता हो रही कि इन दियो बज़र की इन साथों प्राथमिक्ता से जुड़ी विशरों को इस UP Global Investor Summit में विचार भी मस्क हुआ है और निवेस्ट का मार्ग प्रोसोस्त हुआ है मुझे पूरे विश्वा से कि देश के विकास के अमरुद काल में उत्तर प्रदेश का युगदात अतन्त महत्पुर्ण होगा देवियों और सोजनों उत्तर प्रदेश की धर्ति अन्नपुर्णा है यहां के किसान भाई बेहन हमारा अन्नदाता है यहुशलीत खाज़ण्यों के पूल उत्तर प्रदेश भारत में पहले स्थान पर है गन्ना और आलू के उत्तर प्रदेश का देश भर में प्रत्रमस्तान अनिवाय है आम और मोटर के उत्तर प्रदेश का युगदान सबसे अधीक है इसी प्रकार दूज के उत्तर प्रदेश भारत में सोब से आगे है प्रुशी उत्तर प्रदेश को से समुरुद हने के कारण राज्यों में प्रुशी पर आधारित उत्यमों के लिए बहुत अधिक सम्भावनाय है मुझे बताया गया है कि इस इन्वेर्शर समित में लिवेरेजिंग फूड बास्केट अप इंडिया अपर्चून्टी फूड प्रुशेसिंग पर 27 आयोजित किया गया है खाली में उत्रपदे सरकार द्वारा लागुक्ती की फूड प्रुशेसिंग पॉलिशी 2023 की स्वायता से राज्यों के खाज्यों प्रोसंग संक्रोण उत्यजग में विशेस प्रसाहित मिलता है आनलोकिन ओपर्चूनिटी इन डायरी एन अनिमाल हैजबनेटी सेक्टर जे से स्वत्र आयोजित करके आप सुपने बहुत आच्छी पेहल की है मैं एक किसान परिवार से हूँ इसलिए मुझे अनिमाल डिसोर्चेट के महत्तों का व्यापक अनुभव है इस योनेक महत्तों प्रयासों के लिए राज्यपास्री मत्यानंदी में बिन पटल जी, मुझ्यमंत्री जोगी आनंद जी की और अधितनाद जी की तो थाराज्य सरकार की पूरी टीम को मैं मुक्त कंठ से सराना करती हूँ देबियों और सोजनों भारत की पहल पर बरस दो हजार एलिस को संजुक्त राश्ट द्वारा इंटरनेशनलाल यारोप मिलर्ष गसित कि आ गया है मुझे यह जानकार प्रसंता हुई है कि मिलर्ष की प्रत्मिक्ता के अनुरूप उत्तरप्रदे सरकार द्वारा डिमान साइड और सप्लाइ साइड दोनों आया मंपर मोटे आनाजों को प्रसाहित दिया जा रहा है इसमोई उत्तरप्रस में निन्यों लेने वाली स्तीर सरकार का यर्यत है राजमतिक परिवेश की स्तीर्ता तो था प्रसाशन की निरंतरता निवेशकों के लिए बहुत स्वायक सिध्य होती है साथ ही राज्य सरकादर निवेश क्रिक प्रक्रिया को स्वरोड बनाने की जो प्रयास कर गया है उनके लिए ये आच्छी परिणाम जोरूर प्राप्त होगी इसा उनिमान है कि इस समीट के माइधम से उत्तर प्रडेस में 25 लाग से अधिक 25 लाग पचार हज पचास हजार इनिवेश एहां प्रोस्तावित किया गया है और MOU साइन किया गया है इसलिए मैं उत्तर प्रडेस के सरकार को मैं बहुत बहुत धन्यबाद देती हूँ बधाई देती हूँ कितने बड़े प्रिमाने पर निवेश के खौल सरूप 9 लाग से अधिक रजगार पेदा होने की संभावना है मैं इन प्रयासों की सफलता के लिए उत्तर प्रडेस के लोगभग 25 लोग निवासियों को अग्रीम बधाई देती हूँ मुझे ये जानकर पसुनता हुई है कि उत्तर प्रडेस में MS-MAG की संख्या लोगभग 95 लाग है जो देश के सबसे अधिक संख्या है MS-MAG देश की इंदस्ट्रिस के मिरदन्नों हने के साथ सर्थ कुरुशी छेत्र के बाद रोजगार के सबसे औरीक अप्सवर भी प्रदान करती है मुझे विश्व से कि उत्तर प्रडेस का MS-MAG सेक्टर बहुत बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार देते हुए भारत के आर्थिक विकास में प्रमुक भूमिका निवाएगा ये प्रसंता की बात है कि हमारे देश को 5 ट्रिलियन डलार की अर्थवेवस्ता बनाने का लच्या प्राप करने में कि अत्म रेतर प्रडेश ने राजस्तर पर वान ट्रिलियन डलार're की अर्थवेवस्ता बनाने का संखल्क लिया है यानि देश की पूल अर्थवेवस्था का पांचवा हिस्सा उत्तर प्रडेश के यगधान से व्राप्त होगा उत्तुर्पदेश में और्थवेवस्ता को बढ़ादेने के इस सभी प्रयासों से आत्मनीद्वर भारत अभियान का भी बॉल मिलेगा उत्तुर्पदेश में इंफ्रस्ट्रेक्चर का विकास बहुत तेजी से किया जा रहा है इंफ्रस्ट्रेक्चर का विकास देश के निवासियों के साथ सर्थ निवेशकों के लिए भी बहुत स्वायोग सिध्य होगा आज हमारे देश मोबाइल फन के निर्मार में और निर्याद में बहुत आगे बढ़ चुका है ये एक गहुत महत्तो पुर्णत तो है कि देश में 65% मोबाइल फोन्स उत्तोर प्रदेश में ही बनते हैं मुझे बताया गया है कि देश में बनने वाले मोबाइल फोन्स के 55% कॉम्पोनेंट्स उत्तोर प्रदेश में ही बनते हैं मुझे यह जानकार प्रसंत हुए है कि राज्यसरकार का ओडियोपी यानि एक जिल्ला एक उत्पादन कार्योक्रमों बहुत सफल रहा है। उत्तरपदेश के नीर्यात में ओडियोपी ब्रोड़क्स का बहुत बड़ा हिस्सा है। इसे विभिन्न जिल्ला के परमपरागत उध्योम्यों से जुड़े लोगों का आर्टिक सोशक्तिकरन होता है। पडियोपी नीवेशकों के लिए भी एक आकर्शक छेत्र है। उत्तरपदेश में डिफेंस करीडर विकासित किया जा रहा है। इससे भारत की रख्या आत्मनी भत्ता को सवल प्राप्थ होगा। साथी नीवेश, उध्योम और रोजगार को भी बढ़ावा मिलेगा। देवियों और सोजनों। विकास और पर्याबन के बीच संतुलन बनाये रखने के लिए उत्तरपदेश और करद्वारा ओनेत प्रयास किया जा रहा है। रिनुएबल इनेर्जी के विकास से उत्तरपदेश में सस्थेनेबल डेवलोपमेंट की दिशा में प्रगती हो रही है। मुझे बताया गया है कि इलेक्ट्रिकल वेहिकाल्स की सोबसे उधिक विकरी उत्तरपदेश में हुई है। उत्तरपदेश में ग्रीन इनेर्जी कोरिडर्स को विकसित किया जा रहा है। नेशनल ग्रीन हाइडरोजिन मिशन के तहट इनर्जी ट्रांजिसन की दिशा में प्रयास किये जा रहा है। उत्तर पुदेश के एसे सभी प्रयास देश के नेज़िरों के लक्षों को प्राप्त कर दे में बहुत फ्वायोग सिध्य होंगे। इन प्रयासों के लिए मैं राज्य सरकर की सराना करती हूँ। मुझे विश्वास है कि देश के सबसे बड़े और सबसे जुबा वार्फवास वाले राज्य उत्तर पुदेश का सोरोजगर के छेत्रों में भी अग्रणिस्तान होगा। मुझे ये जानकर प्रसंत हुए है कि इस समिर से विकास के समाजिक आयामो पर भी समगरो रूप से विचार किया गया है। आफर्मेटिव अक्षन पोलिशीज पर इंक्लूसिव ब्रोच इस चत्रोप और मेरा ज्यान गया। अन्ड लिया है। । समाझ के यौ जी प्रोदेश महलो uneasy में उद्रियों को प्रसाःत किया जाता है। उसका विकास सुनिश श्चीत होता है। को हम भारत में आध्राफ आबादी मोहीलाई है। उनका विकास उनका आर्थिक, समाजीक अध्धात्मिक विकास नहीं होने से देश का विकास असंभोग है। आप्तिक समाजिक सक्क्राणिक एबंग अध्यात्मिक विगास बहुत जोरी है इस दिसा में उत्तरपदेश सरकार प्रयास कर रहे हैं यसलिए मुन्त में उनको बहुत बहुत बधाय देती हूं धन्यवाद देते हूं देवियों सोजन सिख्ञा के द्वारा ब्यक्तिगोत और समाजिक उन्नोति के रास्ते खुलते हैं राष्ट्यों सिख्ञानिती 2020 में भारत को नोले सुपर पावर बनाने की मौता कंख के साथ उनेक प्रयास किये जा रहे हैं भारत की विरासोत से जुबां को जड़ते हुए उन्हें 21 सदी की चुनतियों के लिए तेयार करना राष्ट्यों सिख्ञानिती का प्रमुख उद्देश हैं मुझे विश्वा से कि इस उमीद में राष्ट्य सिख्यानिती पर जो चर्चा परिचर्चा हुई है उनसे सिख्ञा और निवेस दोनों का पढ़ावा मिलेगा सिख्या और निवेस के संगम से देश की सबसे बड़ी जुबावादी वाले इस राज्यों में परिवर्तन कारी प्रगोती जरूर होगी उत्तरप्रदेश को प्रिफ्यार इंवेस्मेंट डेस्टिनेशन बनाने के प्रयास की जितनी भी सराना की जाए ओ कौम है मुझे पूरा विशा से की उत्तरप्रदेश को उत्तर निवेस्मेंट के रूब में विश्वस्तर पर प्रसित प्राप्त होगी उत्तरप्रदेश और अधिक संगम्रूदी होगा तो भारत की भी अधिक संगम्रूदी होगा उत्रप्रदेश के निवासियों और सोभी देश पासियों के सोर निम्भोविशों के प्रती दुड़ोविशा अस्व्रक्त करते हुए मैं आपनी बानी को विराम देती हूँ धन्यवार्द जोई हिन जोई भारत जोई उत्रप्रदेश बहुत बहुत धन्यवाद माने मिये राश्विची जे आपकी सराना सभी के लिए आपकी शुपकामनाएं और आपके विश्वास और मार्दरशन से प्रेदित होकर हम यकीनन अपने संकल्पो को सिद्धी तक ले जाएंगे और अपने देश अपनी मात्र भूमी को शचत प्रणाम करते हैं अब राश्विचान से झाल अपने राश्वती महदे का पुना धनेवाद सभी की तरफ से हमारा मार्द कुछस करने का उनके पत्रदश्रक संदेश के लिए बहुत बहुत धनेवाद अपने इस्थान पर ही बने रहें थोड़ी देर के लिए और अपने इस्थान पर बने रहें पीस झाल झाल झाल